एक taxpayer या professional उसकी life में जो सबसे बड़ी tension जो सबसे बड़ी headache होती है वो ये होती है अलग-अलग month में आने वाली different due dates और कई बार क्या होता है इतनी due dates आ जाती है वो हमसे हो जाती है miss और फिर हमें पे करने पड़ती है late fees, heavy penalty तो इससे बचने के लिए क्या करा जाए तो इसी से ये CBDT ने release किया है 2023 का calendar लेकिन लेकिन वो calendar में सिर्फ आपको क्या मिलेगा income tax की due date तो मैंने उस calendar में एक तड़का लगा दिया है सीधे मैं आपको लेके चल रहा हूं उस calendar में ये है वो calendar जो CBDT ने release किया पट मैंने देखा कि इसमें सिर्फ income tax related ही due dates है पर हरमान तो हमें और due dates देखनी पड़ती है तो मैंने सोचा क्यों ना इसमें add किया जाए थोड़ा तड़का और आपको सारी due date दी जाए एक ही जगा पर तो बस मैं ले आया हूं ये calendar जैसे अलग-अलग calendar होते हैं बैंक का अपना अलग होता है state government के अलग होते हैं holidays के अलग-अलग religion के अलग-अ थोड़ा मैं आप लोगों के लिए थोड़ा ता उसमें तड़का मिर्श मसाना लगा के मैं आपको दे रहा हूं सारी due date एक ही calendar में इसका जो link है वो description में मैं आपको दे दूँगा आप आराम से डाउनलोड कर सकते हो चाहो तो print out ले लो चाहो तो mobile में save कर लो और जब भी ज professional की life में या taxpayer भी ले लो कौन-कौन से important month आते हैं तो सबसे पहले तो अगर मैं बात करूँ तो आता है July का month July month में हमें पता है काई सारी due date आती है जैसे देखिए हर month के 7th of every month हमें क्या pay करना होता है सर हमें pay करना होता है TDS फीक है फिर 10 को GSTR 8 की due date आ जाती है GSTR 1 की हमें पता है वो 11 होती है जो लोग QR MP scheme में होते हैं उनकी due date भी आ जाती है 13 को और GSTR 5 and 6 की भी 13 ही होती है क्योंकि ये पहला quarter 30 June को end होता है तो वहाँ पर एक जो composition dealer है उनके return की भी due date है CMP 08 फिर हमें 20 को GSTR 3B उसकी due date आ जाती है 24 को जो लोग QR MP में है उनकी due date है GSTR 3B की कुछ state में 22 भी है और जो सबसे बड़ा तेवहार है वो होता है ITR का तो जो individual है non audit case है उनका जो ITR जाता है उसकी भी due date 31 July होती है and पहले quarter का जो TDS return है उसकी due date भी 31 July तो एक ही दिन में 22 due date ITR की भी TDS के भी तो GST मतब जुलाई के महीने में इतनी due date आती है उसके बाद जो अगला important हमारा जो मन्त है वो होता है सितमबर इसमें भी अलग-अलग due date जो हर मन्त आती है वो तो आती ही है उसके अलावा 15 को due date आ जाती है advanced tax pay करने की and 30 सितमबर को tax audit की due date होती है जिनके उपर tax audit applicable है उनको tax audit 30 सितमबर तक करवाना होता है तो सारे professional busy रहते हैं tax audit में और 30 सितमबर ही होती है company की AGM की due date मैंने note भी दे रखा है हर page में जहाँ-जहाँ necessary है कोई भी company हो उसको हर साल annual journal meeting conduct करनी होती है उसमें वो अपने shareholder को company क्या बताती है पूरे साल भर में उसकी क्या performance रही है कौन आया कौन गया कितना profit कितना sale कितनी purchase ये सारी चीज़े कैसे पता चलती है shareholder को annual journal meeting में तो सारे important decision AGM में लिये जाते हैं उसकी भी due date क्या होती है 30 सितमबर तो ये दूसरा important month होता है उसके बाद जो सबसे important और जिसमें भर भर ये due date आ जाती है वो होता है October और इसमें आपका तेवहार भी खूब आते हैं कई बार दशहरा पड़ गया दिवाली पड़ गई और due date भी इसमें भर भर के आती है जो regular nature की हैं जैसे TDS का payment, GST वो तो है ही उसके अलावा देखिए क्योंकि ये भी दूसरा quarter end होता है तो यहाँ पर भी QRMP की due date आ जाती है composition dealer वालों की due date आ जाती है और इसके अलावा जो audit case होते हैं जिनके उनकी भी जो ITR होते हैं उनकी due date होती है 31st October और 31st October को ही आपको TDS का return भी file करना है और एक दिन पहले ये तो 31st October की बात हो गई 30 October को आपको AOC 4 file करना पड़ता है ये क्या होता है सर मैंने नीचे दे रखा है AOC 4 is for annual return of company हर company every year एक annual return file करती है AOC 4 में उसकी due date 30 October होती है उसके अलावा 14 October को due date होती है ADT1 की हर company में auditor appoint करना mandatory होता है तो जब auditor appoint होता है तो उसके लिए ADT1 file किया जाता है उसकी भी due date October में होती है 14 को तो इतनी due date हमें October में face करनी होती है इसलिए chances होते हैं कि आप से due date miss हो सकती है लेकिन अब नहीं होगी because आपके पास होगा ये calendar तो अब आपको कोई tension ने लेनी है आप print out निकाल लो आप mobile में save कर लो तो जब September, October, July कोई भी मनता है आप बस open करो और आपको सारी due date एक जगहा पर मिल जाएगी उसके बाद November में भी कुछ due date होती है वो भी देख लेते हैं एक तो देखिए सबसे important अगर मैं बात करूँ तो वो होती है MGT 7 MGT 7 भी हर company को every year file करना होता है AOC के बाद तो MGT की डेट यहाँ पर आ जाती है हना उसके बाद जो बाकी due date है regular वो तो रहती ही है और जो transfer pricing की case होते हैं उनके income tax return की due date भी क्या होती है 30 November तो यह है और उसके बाद आ जाता है हमारे साल का आखरी मन्त और आखरी मन्त में हमें पता है कि last date होती है 31 December अब यह बड़ी important है because इसी दिन जाता है GSTR 9 annual return और यही date है जिस date तक आप आप income tax का return फाइल कर पाएंगे belated इसके बाद ना belated return फाइल होगा ना आप return revise कर पाएंगे तो अब यह सारी due date आपको मिल जाएंगी एक ही जगा पर link description में है तो अब I hope due date की आपको tension नहीं लेनी है मैंने बहुत मतब research करके यह वीडियो बनाया है आप लोगों के लिए कैसा लगा मुझे ज़रूर बताईएगा अगर आपको इससे कोई help मिली तो मुझे आगे कभी भी आपको लगे कि हाँ यह जो calendar है यह आपके लिए useful है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताईए ऐसे ही मदेदार वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर दीजिये सिये मित्रा 24 को मिलते हैं अगले knowledgeable वीडियो में